हेलो दोस्तो, मेरे पास है अंडर 25,000 रूपीज में दो प्यारा सा स्मार्टफोन Vivo T2 Pro और Infinix 030 दोनों फोन का बेस्ट बेरेंट का प्राइस है 24,000 रूपीज और दोनों फोन को आप Flipkart Big Billion Day सेल में 22,000 रूपीज में खरिच सकते हूँ इसलिए तो बहुत सारे दोस्त कन्फियूज है यह दोनों फोन लेकर आज इस वीडियो में दोनों फोन के भी इस डीटेल कॉंपेर करके मैं आपको बताऊंगा किसका कैमेरा बेस्ट है, किसका प्रोसेसर पारफूल है और कौनसा फोन को आप अगले 2-3 साल के लिए यूज कर सकते हो बिना कोई दिक्कत के तो चलिए शुरूबात करता हूँ दोनों फोन की बॉक्स कॉंटेंट से दोनों की बॉक्स में सब कुछ मिल जाता है चार्जास से लेकर TQ केस तक डाल दिया है लेकिन इन्फिनिक्स लेदर बैक के साथ आता है इसमें क्रैस नहीं आता है फिंगरफिन का निसान भी नहीं आता है और ये फोन गंदा भी नहीं होता है और Vivo की phone glass back के साथ आता है दोस्तों इसमें तो crash इसमें नहीं आता है लेकिन finger pin का निसान आता है और ये phone हातों में slip करता है लेकिन दोस्तों Vivo का phone Infinix से पतला है और हलका भी है सिर्फ 178 gram का आता है और Infinix सिर्फ 186 gram का आता है अच्छी बात तो है दोनो फोन का build quality solid रखा है back panel पीछे से दपता नहीं है फान साइट से देखो कि दोनो फोन में center पंच होले दोनो फोन curved display के साथ आता है डिस्पले का विजल और नीचे जो chain दोनो फोन का छोटा रखा है ऐसे भी दोनो फोन में in-display fingerprint sensor है जो हार बार accurate और fast काम करता है बहुत ही दुक्की बार है दोस्तों दोनो फोन में आप SD guard को huge नहीं कर पाओगे तो design सबका अलग-अलग choice रहता है तो design के मामले में आप कोई वेक phone को choose कर सकते हो ऐसी भी दोस्तों दोनो फोन truly 5G phone है सारे important 5G bands का support है दोनो फोन में 4G plus भी continue मिलता है जब आप online movie देखोगे या gameplay करोगे network का issue दोनो फोन में नहीं आता है अच्छी बात तो है दोनो फोन में आप चुपके से call recording कर सकते हो दोनो फोन में dual mic है noise को अच्छी तरीके से cancelling कर लेता है लेकिन दोस्तों Infinix में NFC मिल जाता है वीवो में NFC नहीं है खेर दोनो फोन में AMOLED डिस्प्ले है और डिस्प्ले का sides भी same रखा है 6.7,8 inch, Full HD plus resolution के साथ आता है दोनो फोन में curve डिस्प्ले अब Full View डिस्प्ले का मज़ा ले सकते हो लेकिन दोस्तों refresh rate में अंतर है Infinix में 144Hz का refresh rate वीवो में 120Hz का refresh rate है दोनो फोन को जब आप side by side use करोगे तो जाता smoothness feel होगा Infinix का फोन brightness दोनो फोन का अच्छा रखा है इंडोर पर आउट्डोर पर आप अराम से दोनो फोन को use कर सकते हो दोनो फोन का processor powerful है इसलिए आप YouTube पर 4K में HDR content देख सकते हो 4K वीडियो अठाकता नहीं दोस्तों लेकिन color contrast और detailing की बात क्या जाएगो Infinix का display मुझे सबसे अच्छा लगा है मैं Infinix के तारिफ नहीं कर रहा हूँ दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हूँ accurate जो black color है और Infinix में देखाई दे रहा है Color accuracy वीडियो से Infinix में अच्छा देखने को मिल रहा है display के मामले में साफ साफ winner रहता है Infinix 030 खेर दोस्तों दोनों फोन हाल फिलाल में Android 13 पर रान हो रहा है वीडियो में है Funtas OS 13 Infinix में XOS Vivo में 2 साल का Android अपडेट और 3 साल का Security Patch अपडेट मिलेगा Infinix में 1 साल का Android अपडेट और 2 साल का Security Patch अपडेट मिलेगा इस भी दोस्तों Infinix के OS में आपको Faltu का Apps बगरा नहीं मिलेगा इसमें Apps बगरा भी नहीं आता है और इसका OS बहुत ज़्यदा स्टेबिल है Vivo की OS में थोड़ा बहुत प्री इंस्ट्रल अप देखने को मिल जाएगा इसमें भी Ads बेगरा नहीं आता है लेकिन इसमें Hot Apps और Hot Games का चक्र देखने को मिल जाएगा कहना कहीं दोस्तों मुझे OS के मामले में इंफिनिक्स का फोन बैजन लगा तो आगर आपको Vivo का OS अच्छा लगता है तो आप Vivo के तरह भी देख सकते हो लेकिन आप मैं मुद्दे की बात करते हैं दोनों फोन की कैमरा के बारे में दोस्तों इंफिनिक्स का जो प्राइमारी संसर है 108 Megapixel इसमें एक Plus Point है दोस्तों इसमें 13 Megapixel का अल्टरोइट संसर मिलता है Vivo का जो प्राइमारी संसर है 64 Megapixel इसमें अल्टरोइट संसर नहीं है दोनों फोन में OIS मिल जाता है दोनों फोन से अब बढ़िया बढ़िया फोटो क्लिक कर पाओगे लेकिन हर फोटो में डीटेलिंग की बात किया जाया तो मैं कुछ फोटो जूब करके दिखा रहा हूँ आप यह पर देख सकते हो यह पर डीटेलिंग के मामले में मुझे इन्फिनिक्स का फोन सबसे अच्छा लगा है लेकिन एक बात याद में रगना फोटो में जब सकीन टोन की बारी आता है तो दोनों फोन भाई सकीन टोन को इतनी अच्छी तरीके से मैनेज नहीं कर पाता है फोटो जो हलका सा पिंक कालर के साथ यहाँ पर सकीन के उपर दे रहा है बाकि Dynamic Range की बात क्या जाए तो Infinix यहाँ पर साप साब होईना रहता है Sky का कलर को कितनी अच्छी तरीके से मैनेज कर रहा है आप यहाँ पर देख सकते हो Infinix का जो Selfie Camera है 50 Megapixel Feebo का जो Selfie Camera है 16 Megapixel तो यह पर Megapixel में जैसे अंतर है, हार फोटो में quality में भी अंतर देखने को मिल जाएगा आप यह पर देख सकते हूँ, ज़्यादा detailing के साथ अच्छा color यहाँ पर प्रेजेंट कर रहा है डिदो एक्र विडियो को रेकौड कर पाऊगे, बीबो से अफॉरकिय में 30 एप वीडियो रेकोर कर पाऊगे ऑपर फूने जब फूल एच्टी एप होगा, यह पर दैबिल विडियो रेकोर कर लेता है दोनों फोन का सारे फोटो सैंपल और वीडियो सैंपल देखने के बाद मुझे लग रहा है दोस्तों यहापर इंफिनिक्स हो है कैमेरा के मामले में सबसे अच्छ है चयर दोस्तों दोनों फोन में मीडिया टिक का पारफल चिपसेट बेलता है वीबो में है डैमेंध्से टी सेवन localsें टूंड़ हमंड्ड जो कि फोर नानो-मीटर पर बना हुआ है इनफिनिक्स में टैमेंध सेटी 8000 चीफिसर जोकि 6 नानो अनु h Parks आगे रहता है ऐसे भी दोनों फोन नॉर्माल यूज में हैंग वगरा नहीं करता है डेटु लाइफ उज में कुछ भी दिक्कत नहीं करता है दोस्तों लेकिन जब आप अब ओपेनिंग देखोगे तो इन्फिनिक्स का जो अब ओपेनिंग है वो बहुत ज़ता फास्ट है जो एनिमेसान है इसमें जीटर वेगरा नहीं मिलता है अगर आप फोन को नॉर्माल यूज करते हो या हेवी उच करते हो तो दोनों फोन कभी भी हैंग वेगरा नहीं करेगा लेकिन आप तो गेमार हो आपको चाहिए बिस्ट गेमिंग फोन तो भाई आप आग बंद करके Infinix का फोन ले लीजिए योगि Infinix का प्रोसेसर थोड़ा सा पारफूल है फिवोस है ऐसे भी दोनों फोन में BGM जैसा गेम 60 एपीस में चलता है Infinix में प्लास बांट दोस्तों इसमें 144 हर्स का रिफ्रेस्ट है इसलिए तो जब आप दोनों फोन में साइड बाई साइड गेम खेलोगे तो Infinix का जो स्मूधने से आपको बेटर फिर होगा ऐसे भी दोनों फोन में आप जितना मरजी गेम खेलो दोनों फोन अभारेट नहीं होता है Infinix का बेस बेरिन स्टार्ट होता है इसलिए तो मैं कहा रहा हूँ अगर आप फोन को थोड़ा हेवी में उच करते हो अगर आप गेम बेगर जादा खेलते हो तो आप Infinix का फोन ले लीजे इसका पापो में साब को कभे भी निरास ने करेगा ऐसे भी बैटरी में भी Infinix में थोड़ा सा फ्लास पॉंट है ये फोन 5000ES बैटरी के साथ आता है और Inbox आता है 688 ाट की एडतर के साथ जोब की फोन में है 4600 एमिच के बैटरी इनबोक आता है 66 वाट की एड़तर के साथ तो जादा battery backup आपको Infinix की phone में देखने को मिल जाएगा और Infinix का phone जलदे जलदे charge भी होता है तो इधार उधार की बात को छोड़के सिधी से बात करते हैं कौनसा phone आपके लिए best होगा और कौनसा phone को आपको खरिदना चाहिए दोस्तो दोनो phone का जो base brand है आपको 24,000 रुपीज में मिलेगा अगर आप Big Billion Day Sale में दोनो phone को लेते हो तो offer में दोनो phone 22,000 रुपीज में मिलता है इसलिए तो बहुत सारे दोस्त कनफियोस है अवरल दोस्तो दोनो phone की design camera, performance और battery के तरफ देखा जाये तो यह पर Infinix सब सब winner रहता है Infinix का जो back panel है वो लेदार के साथ आता है और इसका build quality बहुत ज़्यदा मजबूत है ऐसे भी display में भी Infinix winner रहा है camera का मामला में Infinix का phone भी मुझे बहतरन लगा है ऐसे भी इसका performance भीबो से काईगूना बहतरन भी है battery backup भी Infinix में ज़्यादा देखने को मिलता है इसलिए तो दोस्तों मेरे हिसाफ से Infinix 030 आपके लिए सबसे अच्छा phone रहाएगा अगर आपको Infinix जाए सा brand अच्छा नहीं लगता है तो भीबो के तरफ देख साकते हो overall दोस्तों आपको कौनसा phone अच्छा लगा है कौनसा phone आप खरिदने के लिए सोच रहा है ओभी मुझे comment में बता दीजे मुझे भी दपता चलेगा आपके इसाफ से कौनसा phone बेस्ट हो रहा है वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो एक like करके चैनल को subscribe करके हमारे साथ जुड़े रहे ऐसे honest वीडियो देखने के लिए हो साके तो एक वीडियो आपके दोस्त के साथ भी share कर देना उसका भी मदाद होगा तो अचके लिए इतना ही फिलते हैं अगले एक fresh वीडियो में